हैंडीकैप और डिसेबल एक ऐसी फिजिकल कंडीशन जिसमें कोई दूसरा नहीं बल्कि आपकी खुद की बॉडी ही आपका साथ छोड़ जाती है, अपनी वही बॉडी जिस पर आप किसी दूसरे से भी ज्यादा ट्रस्ट करते हो। दोस्तों, डिसेबल होना बहुत ही दर्दनाक होता है, सिर्फ शारीरिक रूप से ही नहीं बल्कि मानसिक रूप से भी, क्योंकि कहीं ना कहीं इन लोगों को अपनी फिजिकल अपीयरेंस की वजह से सोसाइटी में बहुत कुछ सहना पड़ता है। इस कलयुग में लोग उन्हें इंसान भी नहीं समझते और उनके साथ बहुत ही बुरा बर्ताव करते हैं, उनका मजाक उड़ाते हैं। Harsh but a true reality. और आज हम जिस एनिमे की कहानी एक्सप्लेन करने जा रहे हैं वो कुछ ऐसे ही दिव्यांग लोगों की लाइफ पे बेस्ड है। हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Josee the tiger fish की, जिसे जापानीज में Joze to tora to sakanatachi के नाम से जाना जाता है, जो कि 2020 में रिलीज हुई थी और अब तक इसके दो लाइव एक्शन एडेप्शंस रिलीज हो चुके हैं। और ये एक रोमांटिक कॉमेडी ड्रामा फिल्म है, बट स्टिल ये आपको इमोशनल भी कर देगी। ये साइको तानाबे की 1984 की जापानीज शॉर्ट स्टोरी पर बेस्ड है, जिसका नाम भी Josee the Tiger and the Fish ही था। और इसके एनिमे एडेप्शन को डायरेक्ट किया है कोतारो तामुरा ने और इसकी स्टोरी को लिखा है सेको तानाबे और सायाका कुआमुरा ने और इसे एनिमेट किया है बोन स्टूडियोज ने और इसने वर्ल्ड वाइड अराउंड 108,000 डॉलर्स की कमाई की है, जो कि इंडियन करेंसी में होते हैं मोर देन 82 लाख रुपीज। और बात करें इसके ऑडियंस रिएक्शन की तो इसे आईएमडीबी में मिले हैं 7.7 स्टार्स आउट ऑफ 10, my anime list में से मिले हैं 8.5 स्टार्स आउट ऑफ 10 और रॉटन टोमेटोज के टोमेटोमीटर में इसका 97% का ऑडियंस स्कोर है, विच इज क्वाइट इंप्रेसिव। दोस्तों, इसकी कहानी बहुत ही अच्छी और डीप है, जिससे आप तभी रिलेट कर पाओगे जब आपने इसे डीपली फील किया हो। इसलिए मैं इसे बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूँ। होने को तो इसकी कहानी बहुत ही आराम से एक पार्ट में भी कवर हो जाती, पर मैं आपको इसकी कहानी सुनाना नहीं बल्कि आपको इसकी कहानी से जोड़ना चाहता हूँ। तो इसकी एक्सप्लेनेशन हम दो पार्ट्स में कवर करेंगे, जहां आज की ये वीडियो इसकी एक्सप्लेनेशन का पार्ट वन है। इसकी कहानी के बारे में आपको थोड़ा बताऊं तो ये रिवॉल्व करती है एक लड़के के अराउंड, जो कि अपने अब्रॉड जाकर डाइविंग के ड्रीम को पूरा करने के लिए दिन रात एक कर देता है। पर एक दिन एक्सीडेंटली वो एक डे ड्रीमर लड़की से मिलता है, जो कि अपनी फिजिकल कंडीशन के चलते अपने ही घर में किसी डॉल की तरह फंस चुकी थी। पर एक दूसरे के फिजिकल अपीयरेंस को ना देखते हुए दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है। तो ये तो हो गई इस एनिमे की स्पॉइलर फ्री इंट्रोडक्शन। अब ज्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए इस स्वीट लव स्टोरी का शुभारंभ करते हैं।
हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। This is me Anurag and you are watching Animeloft.
तो मूवी के स्टार्टिंग में हम एक लड़के को देखते हैं जो कि एक जगह पार्ट टाइम जॉब कर रहा होता है। इस लड़के का नाम सुनियो सुजुकावा है, जो कि एक यूनिवर्सिटी biology स्टूडेंट है और यही हमारी इस कहानी का प्रोटैगनिस्ट है, जिसका पैशन अंडर वाटर डाइविंग करना है और अपने अब्रॉड जाकर डाइविंग करने के सपने को पूरा कर पाने के लिए ये तरह तरह की पार्ट टाइम जॉब्स करता रहता है। तभी वहाँ सुनियो के दो कलीग्स आ जाते हैं जो कि उसके बेस्ट फ्रेंड्स भी थे, जिसमें से लड़की का नाम मे निनोमिया होता है और लड़के का नाम हयातो मात्सुरा। वो दोनों सुनियो से कहते हैं कि समर ब्रेक स्टार्ट होने वाले हैं, तो कैसा रहेगा कि वो सब साथ में डाइविंग पे जाए। इस पर सुनियो कहता है कि उसके पास इस सब के लिए टाइम नहीं है, वो नेक्स्ट वीक से ही एक और नई पार्ट टाइम जॉब ज्वाइन कर रहा है। ये सुनते ही हयातो गुस्से में कहता है, सुनियो अब बाईस साल का हो चुका है और ऐसे समर ब्रेक्स दोबारा नहीं आने वाले। इतनी पार्ट टाइम जॉब्स एक साथ करके सुनियो बस अपनी जवानी वेस्ट कर रहा है। पर सुनियो वहां से उठकर चला जाता है। सुनियो आज कंस्ट्रक्शन के चलते एक नए रास्ते से घर जा रहा होता है। तभी एक हैंडीकैप लड़की जिसका नाम कोमिको और निकनेम उससे होता है, अपनी व्हीलचेयर पर तेजी से ढलान वाले रास्ते से गिर रही होती है, जिसे गिरने से बचाने के लिए सुनियो बिना कुछ सोचे उसकी तरफ भागता है। तभी कोमिको की व्हीलचेयर बीच में ही फंस जाती है और वो हवा में उछलकर सीधा जाके सुनियो पे गिरती है। क्या धमाकेदार एंट्री थी ना। और इस सब में सुनियो का डिनर भी नीचे गिरकर वेस्ट हो जाता है। कोमिको अचानक से हुए इस इंसिडेंट से काफी घबरा जाती है। तभी पीछे से कोमिको की ग्रैंड मदर कोमिको को ढूंढते हुए वहां आती है और कोमिको को बचाने के लिए सुनियो को thank you बोलती है और कहती है कि जैसे ही वो एक सेकंड के लिए मुड़ी, किसी ने कोमिको को धक्का दे दिया। एट that moment अनजाने में सुनियो का हाथ कोमिको की कमर पर होता है। तभी कोमिको अचानक ये रियलाइज कर सुनियो के हाथ पर जोर से काटती है और कहती है, परवर्ट, फिर कभी मुझे छूने की हिम्मत मत करना। जिस पर सुनियो कुछ समझ नहीं पाता और कुछ ऐसा रिएक्शन देता है। इसके बाद कोमिको की ग्रैंड मदर कोमिको को अपने घर ले जा रही होती है। सुनियो भी अपने घर उसी रास्ते से जा रहा होता है। तभी कोमिको अपनी ग्रैंड मदर से कहती है, वो परवर्ट अभी भी हमारा पीछा कर रहा है दादी माँ। जिस पर सुनियो कहता है कि उसका घर भी उसी तरफ है। कोमिको अपने ग्रैंड मदर से कहती है कि वॉक का क्या हुआ, जिस पर उसकी ग्रैंड माँ कहती है इतने डेंजरस हादसे के बाद वो अब कुछ समय के लिए वॉक्स पर नहीं जाया करेंगे। ये सुनकर कोमिको काफी दुखी हो जाती है। सुनियो कहता है क्या वो हमेशा इसी समय पे वॉक्स पर जाते हैं? इस पर ग्रैंडमा कहती है कि उन्हें लगा था कि कोमिको को वॉक पे ले जाने का ये रात का टाइम सबसे सेफ होगा, क्योंकि इस टाइम ज्यादा लोग उन्हें नहीं देख पाएंगे, लेकिन ये दुनिया तो दानवों से भरी पड़ी हुई है। तभी कोमिको का घर आ जाता है और ग्रैंडमा सुनियो को उसके साथ डिनर पे इनवाइट करती है, जिस पर सुनियो अपने डिनर की हालत देखते हुए हाँ बोल देता है। अगले सीन में हम कोमिको को देखते हैं जो कि सुनियो को इग्नोर करते हुए अपनी बुक पढ़ रही होती है। तभी वहाँ एक ब्लैक कैट आ जाती है और सुनियो को देखकर घूरने लगती है। कोमिको बोलती है वो यहाँ पे फ्री का खाना खाने आया है, जिस पर सुनियो कहता है क्या वो इस कैट को रोज खाना खिलाते हैं? इस पर कोमिको कहती है वो सुनियो की बात कर रही थी ना कि कैट की। साथ ही कोमिको कहती है कि उसका नाम कोमिको नहीं Josee है, यानी कि दोस्तों she likes herself to be called Josee, और अब से मैं भी कोमिको को Josee कहकर ही बुलाऊंगा। अगले सीन में हम सुनियो को खाना खाते हुए देखते हैं। सुनियो आज के डिनर के लिए thank you कहता है क्योंकि वो एक और डिनर अफोर्ड नहीं कर सकता था, जिस पर ग्रैंडमा कहती है कि वो कॉलेज स्टूडेंट होकर भी इतना गरीब है क्या? तो सुनियो कहता है वो पार्ट टाइम जॉब्स करता है पर वो पैसे सेव कर रहा है। और दोस्तों अगर आप भी सुनियो की तरह ही पैसे सेव करने पे बिलीव करते हो then I have one recommendation for you. दोस्तों गर्मियों का मौसम आ चुका है, यानी कि गर्मियों के कपड़े और एसी फ्रिज वगैरह की शॉपिंग करने का। अभी Amazon, Ajio और फ्लिपकार्ट पे समर सेल लगी हुई है with up to 90% off. पर खर्चे की टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं शॉपिंग करने का आपको एक ऐसा स्मार्ट तरीका बता रहा हूँ जो शॉपिंग करने के फ्री पैसे देता है। जी हाँ, इसका नाम है CashKaro, जिसे ऑलरेडी 1.5 करोड़ लोग यूज करके जबरदस्त कमाई कर रहे हैं। तो Amazon, Myntra से लेके बिग बाजार जैसी और भी कई सारी साइट्स के डिस्काउंट्स के ऊपर और भी पैसे बचाने और एक्स्ट्रा कैशबैक कमाने के लिए सीधे जाना CashKaro पर, जो कि शॉपिंग करने के फ्री पैसे देता है। इसमें आपको ऑलरेडी चल रहे डिस्काउंट्स के ऊपर up to 30% extra cashback अलग से मिल सकता है। जबरदस्त डील तो ये है कि यहाँ Amazon पर वन फिफ्टी रुपीज की शॉपिंग पे सेवेंटी फाइव रुपीज का कैशबैक मिलता है। Even cashback, cash on delivery और ऑनलाइन पेमेंट्स दोनों पे मिलेगा। और तो और ये ऐप रतन टाटा द्वारा फंडेड भी है। ये ऐप यूज करना बहुत ही सिंपल है, सिर्फ दो स्टेप्स, तो ध्यान से सुनना क्योंकि आगे गिव अवे भी है जिसमें आप पांच सौ रुपए के वाउचर जीत सकते हो। स्टेप वन, डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से ऐप डाउनलोड करो, जिससे आपको पच्चीस रुपए का बोनस तुरंत मिल जाएगा। या फिर अलग से Playstore या App Store से करोगे तो मेरा कोड AL25 यूज कर लेना तो भी बोनस मिल जाएगा। स्टेप टू, अब होम पेज पे कोई भी मनपसंद की वेबसाइट जैसे Amazon सर्च करो और ऑरेंज बटन पर क्लिक करो, जैसे चाहे शॉपिंग करो और अपना कमाया हुआ कैशबैक आप माई अर्निंग में जाके चेक कर सकते हो, जो कि आप अपने bank account में भी ट्रांसफर करवा सकते हो। बस इतना सिंपल। तो जाओ जल्दी जाओ और ऐप ट्राई करो, कम से कम एक ट्रिप का खर्चा तो निकलेगा। बैक टू our video. पीछे से Josee अपनी ग्रैंडमा से चाय मांगती है तो सुनियो ग्रैंडमा की मदद करता है और Josee को चाय ला कर देता है और फिर खाना खाने बैठ जाता है और दबी आवाज में कहता है इस लड़की की तो काफी डिमांड्स हैं। Josee ये सुन लेती है और सुनियो को पिलो फेंक कर मारती है और अपने रूम में जाकर दरवाजा बंद कर देती है। इसके बाद सुनियो डिनर के बाद घर जा रहा होता है, तभी ग्रैंडमा उसे रोक कर कहती है क्या वो पैसे कमाना चाहता है। अगले सीन में हम सुनियो को निनोमिया और हयातो के साथ देखते हैं, जहाँ सुनियो उन्हें अपनी नई जॉब के बारे में बताता है और इनकी बातों से हमें पता चलता है कि सुनियो को Josee की ग्रैंडमा ने एक हाई पेइंग जॉब ऑफर करी है, जिनसे मिले पैसों को इकट्ठा करके सुनियो ग्रेजुएशन के बाद अपने मैक्सिको जाकर डाइविंग करने के सपने को पूरा कर सकता है। दूसरी तरफ निनोमिया सुनियो की मैक्सिको जाने वाली बात से ज्यादा खुश नहीं लग रही होती, पर वो सुनियो की मेहनत और ड्रीम्स की रिस्पेक्ट करती है, इसलिए वो कुछ नहीं कहती। तभी सीन शिफ्ट होता है और हम सुनियो को Josee के घर पे देखते हैं, जहाँ ग्रैंडमा की बातों से सुनियो को पता चलता है कि उसकी नई जॉब और कुछ नहीं बल्कि Josee के घर में Josee का केयर टेकर बनकर रहना है। ये सुनकर सुनियो काफी शॉक्ड रह जाता है। साथ ही ग्रैंडमा सुनियो को वार्न करती है कि वो अपनी मर्जी से Josee को कभी भी बाहर नहीं ले जाएगा। इसके बाद ग्रैंडमा घर से कहीं बाहर चली जाती है। इसके बाद सुनियो Josee से कहता है जॉन क्या तुम्हें कुछ चाहिए? तभी Josee गुस्से से कहती है कि मेरा नाम Josee है और फिर तभी वो एम्बेरस होकर अपने रूम में घुसकर एकदम से दरवाजा बंद कर देती है। सुनियो दरवाजा खोलने की कोशिश करते हुए कहता है कि क्या हुआ, पर Josee रूडली कहती है मुझसे दूर रहो। तो फिर सुनियो क्यूरियोसिटी में दरवाजे के लॉक से अंदर झांकने की कोशिश करता है, पर Josee अंदर से गुस्से से कहती है अगर तुमने फिर से झांकने की कोशिश की तो तुम मारे जाओगे। इसके बाद Josee अंदर से आवाज देते हुए सुनियो को अपने घुटनों के बल बैठने को कहती है। तो सुनियो ऐसा करने की वजह पूछता है, जिस पर Josee कहती है कि वो जानना चाहती है कि एक ह्यूमन कितनी देर तक इस तरह बैठ सकता है। सुनियो ये सुनकर शॉक्ड रह जाता है, पर Josee कहती है मत भूलो कि मेरा हर ऑर्डर फॉलो करना तुम्हारी जॉब है। यानी कि दोस्तों Josee जॉब के बहाने सुनियो को टॉर्चर कर रही है। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हम सुनियो को निनोमिया और हयातो के साथ ड्रिंक करते हुए देखते हैं, जहाँ सुनियो अपनी दुख भरी कहानी उनको सुना के अपनी भड़ास बाहर निकाल रहा था। इसके बाद अगले दिन भी हम सुनियो को Josee के रूम के बाहर घुटनों के बल बैठा हुआ देखते हैं। तभी Josee अंदर से आवाज देते हुए सुनियो को मैट में लगे थ्रेड्स को काउंट करने को कहती है। सुनियो हैरान होके कहता है क्या? तो Josee कहती है कि वो इस क्यूरियोसिटी में पूरी रात सो नहीं पाई। तो फिर बेचारा सुनियो मैट में लगे थ्रेड्स को काउंट करने लगता है। गिनते गिनते बहुत समय बाद वो पांच हजार थ्रेड्स तक गिन लेता है। पर फिर तभी Josee की ग्रैंडमा घर आ जाती है, जिनसे सुनियो डिस्ट्रैक्ट हो जाता है और अपनी काउंटिंग भूल जाता है। तो Josee अपने रूम से आवाज देते हुए कहती है कोई बात नहीं, फिर से अपनी काउंटिंग शुरू करो। ये सुनते ही सुनियो फ्रस्ट्रेट हो जाता है। सीन शिफ्ट होता है और अगले दिन Josee सुनियो को उसका अगला टास्क देती है, जो कि होता है चार पत्तियों वाले टेन लकी क्लोवर ढूंढ कर लाना, जो कि सुनियो जैसे तैसे बहुत खोजने के बाद ढूंढ कर ले आता है। Josee अपने रूम में उनको पाकर अपने आप से कह रही होती है कि कुछ भी नहीं हुआ, मैंने सुना था कि दस चार पत्तियों वाले क्लोवर्स कलेक्ट कर लेने से कोई भी विश पूरी हो जाती है, पर शायद वो एक मिथ था।
सुनियो बाहर से ये सुन लेता है और कहता है, कौन से विश? जिस पर Josee कहती है, मुझसे बात मत करो, मैं बिजी हूँ, जाओ यहाँ से। तो सुनियो फिर से क्यूरियोसिटी के मारे Josee के रूम में दरवाजे से झांकने की कोशिश करता है, पर Josee एकदम से थोड़ा सा दरवाजा खोल के उसके ऊपर पानी फेंक देती है। तभी सीन शिफ्ट होता है और हम सुनियो को अपने दोनों दोस्तों के साथ वापस ड्रिंक करते हुए देखते हैं, जहाँ सुनियो Josee को लेकर काफी फ्रस्ट्रेट और गुस्से में था। इस पर निनोमिया कहती है, अगर सुनियो को उस लड़की से इतनी ही प्रॉब्लम है तो सुनियो को वो जॉब क्विट कर देनी चाहिए। तो सुनियो वो जॉब क्विट क्यों नहीं कर देता? जिसमें सुनियो कहता है, काश मैं क्विट कर पाता, पर मुझे उन पैसों की सख्त जरूरत है। जिस पर हयातो कहता है, Josee की वजह से सुनियो शॉप वाली पार्ट टाइम जॉब पे उनके साथ ज्यादा देर तक काम नहीं कर पा रहा है। क्या सुनियो को पता भी है कि उसकी एब्सेंस में निनोमिया का क्या हाल हो रहा है? तभी निनोमिया ब्लश करते हुए एकदम से हयातो के मुंह में खाना ठूस के उसका मुंह बंद कर देती है। सीन शिफ्ट होता है और हम सुनियो को प्रोफेसर के साथ देखते हैं, जिनकी मैरीन लैब में सुनियो पार्ट टाइम जॉब करता है। इनकी बातों से हमें पता चलता है कि प्रोफेसर की रेफरेंस से सुनियो का सिलेक्शन मैक्सिको यूनिवर्सिटी में हो गया है। बस स्कॉलरशिप के कंफर्मेशन का इंतजार है, जिसके बाद सुनियो मैक्सिको जाकर पढ़ सकता है। ये सुनते ही सुनियो काफी ज्यादा खुश हो जाता है। तभी सीन शिफ्ट होता है और हम Josee को एक सपना देखते हुए देखते हैं, जो कि एक मरमेड की तरह सी क्रिएचर्स के साथ फ्रीली तैर रही होती है। पर तभी Josee की नींद टूट जाती है। इसके बाद Josee अपनी ग्रैंडमा को दोबारा बॉक्स पर चलने को कहती है, जिस पर ग्रैंडमा उसे मना करते हुए कहती है, क्या होगा अगर फिर से उसे कोई धक्का दे दे, क्या वो खुद को बचा पाएगी? साथ ही ग्रैंडमा कहती है, मत भूलो ये दुनिया खूंखार दानवों से भरी पड़ी है। ये सुन के Josee निराश होकर कहती है, हाँ हाँ वो अच्छी तरह से जानती है। इसके बाद Josee अपने आप से कहती है, उनके लिए ये सब कहना आसान है क्योंकि वो फ्रीली कहीं भी घूमने जा सकती हैं, पर मैं यहाँ इस घर में हमेशा के लिए फंस कर रह गई हूँ। इसके बाद ग्रैंडमा अपनी आफ्टरनून झपकी लेती है और फिर सीन शिफ्ट होता है और सुनियो Josee के घर आता है और Josee के रूम के दरवाजे के बाहर आके कहता है कि वो अब ये जॉब क्विट कर रहा है। काफी देर हो जाती है पर Josee का अंदर से कोई जवाब नहीं आता। तो सुनियो Josee को चेक करने के लिए दरवाजा खोलकर अंदर चला जाता है और उसके रूम को देखकर काफी हैरान रह जाता है। पूरा रूम किसी मरमेड के रूम की तरह लग रहा था, जहाँ कई सारे ओशंस की पेंटिंग्स लगी होती है जो शायद Josee ने खुद बनाई थी। तभी घर के बाहर से ग्रैंडमा की आवाज आती है, जिनको सुनकर सुनियो दौड़ते हुए ग्रैंडमा के पास जाता है, जहाँ ग्रैंडमा बताती है कि Josee बिना बताए कहीं चली गई है। अगले सीन में हम Josee को देखते हैं जो कि अपनी व्हीलचेयर में कहीं जा रही होती है। तभी उसे ढूंढते ढूंढते वहाँ सुनियो आ जाता है और Josee को रुकने के लिए कहता है, पर Josee सुनियो को आता देख रेड सिग्नल पर रेलवे लाइंस पार करने लगती है। तभी सुनियो उसे पीछे खींच लेता है और कहता है, अब रुक जाओ और घर वापस चलो। तभी Josee सुनियो को उसे समुद्र के पास ले जाने को कहती है और साथ ही Josee सुनियो को ब्लैकमेल करते हुए कहती है कि अगर सुनियो उसे नहीं ले गया तो वो ग्रैंडमा से कहेगी कि सुनियो ने उसके बूब्स टच करे। क्या क्या मतलब तुमको वही सुनना है? ओके टेक टू। और साथ ही Josee सुनियो को ब्लैकमेल करते हुए कहती है कि अगर सुनियो उसे नहीं ले गया तो वो ग्रैंडमा से कहेगी कि सुनियो ने उसके चंगू मंगू टच करे, जिसकी वजह से उसकी ग्रैंडमा सुनियो को जॉब से निकाल देगी। सुनियो तो ऐसे भी जॉब छोड़ने वाला था, तो सुनियो कहता है Josee जो चाहे वो करे। ऐसा कहकर सुनियो वहां से जाने लगता है। Josee काफी दुखी हो जाती है। तभी सुनियो वापस आता है और Josee को समुद्र दिखाने ले जाने लगता है, और साथ ही कहता है, पर इसके एक्स्ट्रा चार्जेस लगेंगे। दोनों स्टेशन पहुंच जाते हैं। सुनियो Josee को टिकट्स लेने को कहता है और स्टेशन के बाहर जाकर ग्रैंडमा को कॉल करके बताता है कि उसे Josee मिल गई है और वो जल्दी उसे घर ले आएगा। दूसरी तरफ Josee टिकट्स निकालने जाती है पर मशीन चल नहीं रही होती, तो फिर वो आसपास के लोगों से मदद मांगने की कोशिश करती है पर हर कोई उसे इग्नोर कर देता है। तभी पीछे से एक आदमी फोन चलाते हुए आ रहा होता है और Josee से टकराता हुआ आगे निकल जाता है और ऐसे दिखाता है जैसे इसमें Josee की गलती थी। Josee लोगों का ऐसा रिएक्शन देखकर काफी डिमोटिवेट हो जाती है। सुनियो वापस आता है और Josee को साइड में अपसेट देखता है। तभी Josee कहती है, टाइगर्स, यहाँ हर जगह सिर्फ टाइगर्स हैं। तभी एक आदमी अपने बैग से Josee को ठोकर मार देता है। सुनियो उस आदमी को माफी मांगने को कहता है, जिस पर वो आदमी कहता है ये उस लड़की की गलती है। तभी वो आदमी आगे जाकर एक और लेडी से टकरा जाता है तो लेडी गुस्से में कहती है, मुझसे अभी माफी मांगो नहीं तो मैं तुम्हारा दिल निकाल के तुम्हें ही खिला दूंगी। ये सुनकर वो आदमी काफी ज्यादा डर जाता है और उस लेडी को सॉरी बोलकर वहाँ से भाग जाता है। उस आदमी को लेडी से डांट खाता देख Josee हंसने लगती है। इसके बाद दोनों ट्रेन टिकट्स लेकर ट्रेन में चढ़ने लगते हैं। Josee ट्रेन में बैठकर काफी एक्साइटेड लग रही थी और जैसे कोई छोटा बच्चा ट्रैवल करते हुए विंडो से बाहर के नजारे देख रहा होता है, Josee एग्जैक्ट वैसे ही खुश होकर बाहर देख रही होती है। सुनियो लगातार Josee को ही देखे जा रहा था। तभी Josee ये रियलाइज कर सुनियो से झूठ कहती है कि ऐसा मत सोचना कि मैं फर्स्ट टाइम ट्रेन में ट्रैवल कर रही हूँ और मुझे घूरना बंद करो। जिस पर सुनियो कहता है, मैं बस सोच रहा था कि तुम इस दुनिया को कैसे देखती होगी, जिस तरह से तुमने इस दुनिया को ड्रॉ किया था मैंने भी कभी उस तरह से इस दुनिया को इमेजिन नहीं किया। जिस पर Josee शर्माते हुए कहती है, क्या सुनियो उसके रूम में गया था? तुम काफी बुरे केयर टेकर हो। सुनियो कहता है, केयर टेकर? Josee कहती है, हाँ आज से तुम मेरे केयर टेकर हो। मतलब अब Josee ने सुनियो को as a care taker accept कर लिया था। इसके बाद दोनों समुद्र किनारे पहुंच जाते हैं। Josee समुद्र देखकर अपनी व्हील चेयर पर समुद्र की तरफ जाने लगती है। तभी Josee की व्हील चेयर रेत में धंस जाती है और Josee नीचे गिर जाती है और फिर वो खुद को घसीटते हुए समुद्र की तरफ जाने लगती है। सुनियो कहता है, वो ऐसा क्यों कर रही है? जिसमें Josee कहती है, उसे जवाब चाहिए और कहती है, उसके डैड ने एक बार पूछा था कि ओशन का टेस्ट कैसा होता है और जब वो छोटी थी तब उसके डैड उसे एक बार ओशन ले गए थे, पर लहरें तेज होने की वजह से वो डर गई थी तो समुद्र के पानी को टेस्ट नहीं कर पाई। फिर इसके कुछ समय बाद उसके डैड बिना इसका जवाब दिए मर गए। साथ ही Josee कहती है कि ऑफ कोर्स उसने बुक्स में पढ़ा है कि समुद्र का टेस्ट सॉल्टी होता है, पर ये उसका आखिरी मौका है ये बात खुद कंफर्म करने का। Josee समुद्र तक पहुंचने की पूरी कोशिश कर रही होती है। तभी सुनियो उसे अपने कंधे पे उठा लेता है। Josee उसे ऐसा करते देख एम्बेरस हो जाती है और कहती है, मुझे नीचे उतारो परवर्ट। सुनियो Josee को समुद्र की तरफ ले जाते हुए कहता है, क्या वो जानना नहीं चाहती कि समुद्र का टेस्ट कैसा होता है? तभी वेव से स्प्लैश होके Josee के फेस पर थोड़ा सा समुद्र का पानी गिरता है, जिसे टेस्ट करके खुश होते हुए Josee कहती है, ये सच में सॉल्टी है, मैंने जितना सोचा था उससे भी कहीं ज्यादा सॉल्टी। और फिर Josee खुशी से झूम उठती है। सुनियो भी Josee को पहली बार इतना खुश देखकर उसकी खुशी में शामिल हो जाता है और दोनों खूब हंसते हैं और काफी समय एक साथ समुद्र के पास खेलते हैं।
कहानी को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको कुछ कहना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी वीडियो को पॉज करके सब्सक्राइब बटन दबाकर लाल से ग्रे कर दो और साथ ही बेल आइकन को दबाना मत भूलना, क्योंकि हम ऐसी अलग अलग तरह की एनिमे एक्सप्लेनेशन वीडियोस Hindi में लेके आते रहते हैं।
अगले सीन में Josee और सुनियो काफी लेट घर पहुंचते हैं। ग्रैंडमा सुनियो को गुस्से से कहती है, उसने तो कहा था कि वो Josee को लेके जल्दी घर आ जाएगा। इसके बाद ग्रैंडमा सुनियो के प्राइवेट पार्ट को जोर से खींचती है और कहती है, अगर उसने फिर से ऐसा कुछ किया तो वो जॉब के साथ साथ अपना कुछ और भी खो देगा। आप सभी समझ ही गए होंगे कि क्या। और फिर ग्रैंडमा वहाँ से चली जाती है। Josee सुनियो से पूछती है कि वो उसे ocean दिखाने क्यों लेकर गया, जिस पर सुनियो कहता है कि वो किसी को समुद्र के लिए तरसते हुए नहीं देख सकता। आगे सुनियो बताता है कि उसे फिश को स्विम करते हुए देखना पसंद है, इसलिए वो डाइविंग करने जाता रहता है और साथ ही एक diving shop पे काम भी करता है। ये सुनकर Josee काफी हैरान होकर कहती है, ये काफी कमाल की बात है कि सुनियो मछलियों के साथ अंडर वाटर स्विम करता है। इसके बाद सुनियो कहता है कि वो Josee को और भी जगह एक्सप्लोर करवाना चाहता है और पूछता है कि क्या Josee और कोई जगह भी घूमना चाहती है, जिस पर Josee धीमी आवाज में कहती है उसकी ग्रैंडमा एक से तीन बजे के बीच आफ्टरनून झपकी लेती है तो उसके बीच सुनियो उसे घुमा सकता है। अगले दिन Josee और सुनियो ग्रैंडमा के सोने का इंतजार कर रहे थे और उनके सोते ही बाहर घूमने निकल जाते हैं और फिर दोनों कहीं बाहर कुछ खाने जाते हैं। बाहर Josee पहली बार ऐसा खाना ट्राई कर रही थी और बड़ी एक्साइट होकर खा रही होती है। सुनियो कहता है क्या वो फर्स्ट टाइम ये टेस्ट कर रही है, जिस पर Josee एम्बेरस होते हुए झूठी कहती है कि वो पहले भी अपने बॉयफ्रेंड्स के साथ ये खा चुकी है और कहती है वो लड़कों के बीच काफी पॉपुलर है और उसके एक समय पे पांच पांच बॉयफ्रेंड्स हैं। जिस पर सुनियो कहता है हाँ बिल्कुल। तभी एक लड़का स्केट स्कूटी चलाते हुए वहाँ आता है, जिसे देखकर Josee भी वो एक बार ट्राई करना चाहती थी। अगले दिन सुनियो वैक्यूम क्लीनर से Josee के लिए स्केट स्कूटी बनाता है और Josee को उस पर घुटने के बल बिठा के उस पर उसे राइड कराता है, पर थोड़ा सा आगे जाते ही Josee नीचे गिर जाती है। सुनियो घबराते हुए उसके पास आता है और कहता है कि क्या वो ठीक है, तो Josee सुनियो को उसका व्हील फेंक कर मारती है। अगले दिन Josee खुद से कुकिंग करना चाहती थी तो सुनियो उसकी इसमें मदद कर रहा होता है। आज ग्रैंडमा Josee को खाना बनाते देख काफी शॉक्ड रह जाती है। अगले सीन में Josee सुनियो के साथ मूवी देखने जाती है। तभी सीन शिफ्ट होता है और सुनियो Josee को एक्वेरियम ले जाता है। Josee पहली बार ऐसा कुछ देख रही होती है जहाँ सुनियो Josee का पर्सनल होस्ट बनकर पूरा एक्वेरियम घुमाता है। अगले सीन में हम Josee को उसके रूम में देखते हैं, जिसने अब ocean के अलावा भी कई सारी जगह की ड्राइंग्स बनाना शुरू कर दी होती है, जिसका मतलब उसने अभी तक सिर्फ ocean को ही देखा था, पर सुनियो के साथ उसने काफी सारी नई चीजों को एक्सपीरियंस किया। तभी सीन शिफ्ट होता है और हम ग्रैंडमा को एक आदमी के साथ बात करते हुए देखते हैं जो कि एक कंसल्टेंट था और वो Josee को इंडिपेंडेंट बनाने के लिए ग्रैंडमा को Josee के लिए एक जॉब ऑफर दिखाता है, जिस पर ग्रैंडमा साफ मना कर देती है और कहती है वो Josee को बाहर जाने नहीं देती। और यहाँ हमें इनकी बातों से पता चलता है कि ग्रैंडमा पहले से जानती है कि सुनियो और Josee छुप छुप कर बाहर घूमने जाते हैं, पर ग्रैंडमा Josee को इतना खुश देखकर अनजान बनने का नाटक कर रही होती है। तभी सीन शिफ्ट होता है और सुनियो Josee को लाइब्रेरी ले जाता है, जहाँ इतनी सारी बुक्स को देखकर Josee उन सभी को पढ़ने के लिए काफी एक्साइटेड लग रही थी। और फिर वो एक बुक पढ़ने के बाद सुनियो को कुछ बुक्स बोरो करने को कहती है, जिसमें सुनियो कहता है बुक्स बोरो करने के लिए Josee को एक लाइब्रेरी कार्ड की जरूरत है, इसलिए वो Josee को खुद बुक्स बोरो करने को भेजता है, जहाँ लाइब्रेरियन जिसका नाम काना हाशिमोतो होता है Josee को लाइब्रेरी का मेंबर बनाने के लिए फॉर्म फिल करने को कहती है। Josee काफी नर्वस हो जाती है और सुनियो को ढूंढने लगती है, पर सुनियो आसपास नहीं होता तो एट लास्ट हिम्मत करके वो खुद ये फॉर्म फिल कर देती है। काना ऑथर सेगन की बुक्स देखकर Josee से पूछती है क्या वो भी सागन की फैन है, जिस पर Josee बात करते हुए बहुत ज्यादा घबरा जाती है और शर्माते हुए हाँ कहती है। काना एक्साइटेड होते हुए पूछती है कि उसकी फेवरेट बुक कौन सी है, पर क्योंकि Josee ने पहले कभी किसी स्ट्रेंजर के साथ इस तरह से इंटरेक्ट नहीं किया होता तो उसकी बात करने में हालत काफी खराब हो जाती है और वो कुछ भी नहीं कह पाती। तो काना माफी मांगते हुए कहती है I am sorry, मैं शायद कुछ ज्यादा एक्साइट हो गई। पर Josee फिर काना को उस सवाल का जवाब देते हुए कहती है those without shadows. इसके बाद काना और Josee में लंबी बातें शुरू हो जाती है, वही those never ending girls gossips. तभी सुनियो वहाँ कुछ और बुक्स लेकर आता है और कहता है Josee इन्हें भी बोरो कर लेना, जिस पर काना Josee से पूछती है क्या ये लड़का तुम्हारा बॉयफ्रेंड है। तो दोस्तों काना ऐसा इसलिए कहती है क्योंकि दोनों जिस बुक के राइटर के बारे में बात कर रहे थे वो लव और एडवेंचरस बुक लिखते हैं और जिस नाम से सुनियो कोमिको को बुलाता है यानी Josee, वो उसी बुक के मेन कैरेक्टर का नाम है जिसे Josee कहकर सिर्फ उसका लवर ही बुलाता है। और क्योंकि लाइब्रेरियन काना भी सागन की फैन है और थोड़ी देर पहले जो Josee ने फॉर्म भरा था उसमें तो उसने अपना नाम कोमिको लिखा था ना कि Josee, तो इसी वजह से काना सुनियो को Josee का बॉयफ्रेंड समझ बैठी। काना कहती है कितना अच्छा है ना वो उसे Josee कहकर बुलाता है। ये सब सुनकर Josee शर्म के मारे लाल हो जाती है और कहती है वो कोई उसका बॉयफ्रेंड नहीं है। जिस पर सुनियो Josee की टांग खींचते हुए काना से कहता है Josee मेरे जैसे लड़कों पर कहीं टाइम वेस्ट करेगी और वैसे भी Josee के तो एक समय पे पांच पांच बॉयफ्रेंड्स हैं। Josee काना के सामने एम्बेरस होके सुनियो से कहती है क्या उसे मार खानी है। इसके बाद दोनों घर जाने लगते हैं। सुनियो कहता है तो मतलब Josee को आज एक नई फ्रेंड मिली, जिस पर Josee पूछती है क्या इस तरह से बात करने से फ्रेंड्स बन जाते हैं। तो सुनियो कहता है हाँ। साथ ही सुनियो कहता है Josee भी इस तरह से बात करना सीख जाएगी अगर वो मेरी तरह diving shop पे काम करे तो। ये सुनकर Josee उसे अपने diving shop दिखाने को कहती है। तो फिर दोनों diving shop पहुंचते हैं जहां हयातो Josee की खूबसूरती पे फिदा हो जाता है और अपना शानदार तरह से इंट्रो देते हुए Josee पे लाइन मारते हुए उसके सोशल हैंडल्स के लिए पूछता है, जिस पर Josee कहती है उसके पास तो फोन ही नहीं है। और हयातो के अरमान यहीं पर चूर चूर हो जाते हैं। इसके बाद सुनियो Josee को अपना डाइविंग कलेक्शन दिखाने लगता है। तभी वहाँ निनोमिया आ जाती है और Josee से बात करने की कोशिश करती है, पर Josee सुनियो की फीमेल फ्रेंड निनोमिया को देखकर जेलस फील करती है और उसे इग्नोर कर उसकी किसी बात का जवाब नहीं देती। तो फिर निनोमिया सुनियो से बातें करने लगती है और उन्हें इस तरह से इतना क्लोज बातें करता देख निनोमिया वहाँ से चली जाती है। सुनियो को कुछ समझ नहीं आता और वो Josee को रोकने की कोशिश करता है और कहता है वो ऐसे क्यों जा रही है, वही तो उसकी diving shop देखना चाहती थी। पर Josee कहती है उसे ऐसी जगह पर आना पसंद नहीं है। सुनियो कहता है कैसी जगह, और Josee को यहाँ क्या पसंद नहीं आया। पर Josee लड़कियों का वो फेमस डायलॉग मारती है तुम नहीं समझोगे। इस पर सुनियो गुस्से में कहता है मैं क्या नहीं समझ पा रहा। पर Josee वहाँ से अकेले ही घर चली जाती है। गाइस इसका मतलब Josee को कहीं ना कहीं सुनियो के लिए फीलिंग्स हैं, तभी वो किसी और के साथ सुनियो को नहीं देख पाई। तभी सीन शिफ्ट होता है और हम Josee को उसके घर पे देखते हैं। Josee अपनी ग्रैंडमा को कल से सुनियो को यहाँ बुलाने से मना कर देती है। अगले सीन में सुनियो को ग्रैंडमा का कॉल आता है जो कि उसे अब से काम पे आने को मना कर देती है। सीन शिफ्ट होता है और हम सुनियो को अपनी पार्ट टाइम जॉब पर काम करता हुआ देखते हैं। तभी सुनियो को मैक्सिको यूनिवर्सिटी की तरफ से स्कॉलरशिप कंफर्मेशन का मैसेज आता है जिसके अकॉर्डिंग सुनियो छह महीने के बाद मैक्सिको जाने वाला है, जिसे देख सुनियो काफी ज्यादा खुश हो जाता है। अगले सीन में हम काना को देखते हैं जो कि Josee से सुनियो के बारे में पूछती है, क्योंकि आज वो लाइब्रेरी अकेली आई थी, जिस पर Josee कहती है कि उस बेवकूफ़ की किसे ज़रूरत है, वो किसी काम का नहीं है, वो बस भूखों की तरह खाता है और लड़कियों के साथ फ्लर्ट करता है। काना हँसते हुए कहती है, ये तो होना ही था। तभी वहाँ एक छोटी बच्ची आती है, नहीं, हीरोपंती वाली छोटी बच्ची नहीं, सच्ची मुच्ची वाली छोटी बच्ची, और वो काना को उसके लिए स्टोरी पढ़ने को कहती है, पर काना बिज़ी होने के कारण मना कर देती है, जिस पर वो बच्ची Josee को स्टोरी पढ़ने को कहती है और Josee थोड़ा घबरा के उसे स्टोरी सुनाने के लिए मान जाती है और देखते देखते स्टोरी सुनने के लिए बच्चों की भीड़ लग जाती है, पर Josee काफ़ी नर्वस होती है और बड़ी मुश्किल से स्टोरी सुनाना शुरू करती है। कहानी एक मरमेड के बारे में होती है, पर Josee इतनी नर्वस होती है कि उसकी स्टोरी बताने के तरीके में कोई इमोशन ही नहीं होता, जिससे बच्चे बोर होकर चुपचाप वहाँ से उठकर चले जाते हैं। Josee की नज़रें बुक में ही चिपकी थी कि उसे पता ही नहीं चला कि सब बच्चे उठकर वहाँ से चले गए हैं। लास्ट में Josee नज़रें उठा के देखती है तो उसके सामने सिर्फ़ वही बच्ची बच्ची होती है जिसने Josee को स्टोरी सुनाने को कहा था। वो बच्ची Josee से पूछती है कि मरमेड कासल कैसा होता है, जिस पर Josee उसे बोर्ड पर मरमेड कासल बनाकर दिखाती है, जो कि उसने काफ़ी एपिक बनाया होता है। इतना सुंदर आर्ट देखकर काना Josee को पेंटिंग्स का कलेक्शन बनाकर पब्लिश करने का सजेस्ट करती है, पर Josee शर्मा जाती है और नर्वस होकर कहती है, वो ये नहीं कर सकती। तभी सीन शिफ्ट होता है और हम Josee को देखते हैं, जो कि अपने रूम में ड्राइंग बना रही होती है। तभी सुनियो वहाँ आ जाता है। Josee गुस्से में कहती है कि सुनियो को यहाँ आने से मना किया हुआ है, पर सुनियो लाइट बंद करके एक सुंदर फ़िश लैम्प जलाता है और Josee को गिफ्ट करता है, जो कि उसने खुद बनाया था और वो Josee को काफ़ी प्रीटी लगता है। पर Josee कहती है, अगर ये उसके केयर टेकर ने बनाया है तो ये काफ़ी अगली है। इसके बाद Josee पूछती है कि ये कौन सी फ़िश है, जिस पर सुनियो बताता है, ये एक रेयर फ़िश है, जो कि सिर्फ़ मेक्सिको में ही पाई जाती है। साथ ही सुनियो बताता है कि ऐसी एक फ़िश एक लोकल स्टोर में हुआ करती थी, जिसे वो रोज स्कूल के बाद देखने आता था और जब सुनियो स्विमिंग सीख गया, तब उसका इंटरेस्ट इसमें और बढ़ गया। पर वो अपने पेरेंट्स के साथ रहने के चलते कभी मैक्सिको जाकर इनके झुंड को एक साथ स्विम करते हुए नहीं देख पाया। सुनियो आगे बताता है कि अपने पेरेंट्स के डाइवोर्स के बाद सिर्फ़ उसकी मॉम ही उसके साथ हैं, पर वो भी अपने काम की वजह से ज़्यादातर बिज़ी ही रहती हैं। ये सब सुन के Josee कहती है, वो फ़िश ज़रूर बहुत खुश होती होगी जब भी सुनियो उसे मिलने जाता होगा। जिस पर सुनियो बताता है, वो बचपन से ही इस फ़िश के ग्रुप के साथ स्विम करने का सपना देखता था, इसलिए वो पढ़ाई के साथ साथ पार्ट टाइम जॉब्स करके पैसे सेव कर रहा है ताकि वो एक दिन मैक्सिको जाकर अपना ड्रीम पूरा कर पाए। पर क्योंकि ये फ़िश इतनी रेयर है तो इन्हें एक वेकेशन में ढूंढ पाना काफ़ी मुश्किल है। नहीं तो सुनियो कब का कुछ दिन के लिए मैक्सिको जाकर ये करके आ पाता। तभी उस फ़िश लैम्प की लाइट बंद हो जाती है और हर जगह अंधेरा हो जाता है। Josee अपसेट होके कहती है, ये वाला फ़िश लैम्प तो खराब है। तो सुनियो लैम्प को फिर से ठीक कर देता है। पर इसी बीच दोनों एक दूसरे के काफ़ी करीब आ जाते हैं और एक दूसरे में कुछ पल के लिए खोसे जाते हैं। बस जैसे किसकी ही देरी थी, लेकिन जैसे ही Josee ये रियलाइज़ करती है तो एम्बेरस होके सुनियो को ज़ोर से अपना सर मारती है और दूर हो जाती है। सुनियो को समझ नहीं पाता और दर्द में चिल्लाते हुए कहता है, तुमने ऐसा क्यों किया? अगले दिन हम Josee को मस्त सजते संवरते देखते हैं। सुनियो वहाँ आता है और Josee अपनी ग्रैंडमा के सामने ही सुनियो को बाहर घूमने चलने को कहती है। आज Josee का ऐसा रूप देखकर ग्रैंडमा भी शौक रह जाती है। Josee जाते समय अपनी ग्रैंडमा से कहती है, ये दुनिया इतनी भी बुरी नहीं है। और फिर वो सुनियो के साथ बाहर चली जाती है। ग्रैंडमा ये देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश होती है और खुशी से झूम उठती है। गाइस मतलब ये सब पहले से ही चाहती थी, पर उन्हें कोई सही सा लड़का चाहिए था जो अच्छे से Josee का ख्याल रख सके, जो उसे बाहरी दुनिया में जीना सिखा सके। तभी सीन शिफ्ट होता है और हम Josee को Tsuneo के साथ जो में एक टाइगर के केज के पास देखते हैं। टाइगर को देखकर Josee कहती है उसे अब नाइटमेयर्स आने वाले हैं, जिस पर Tsuneo कहता है कि Josee खुद ही तो टाइगर देखना चाहती थी, जिस पर Josee कहती है वो इस जू के सबसे डरावने जानवर को Tsuneo के साथ देखना चाहती थी, क्योंकि उसे लगता है कि वो ये इजीली हैंडल कर सकती है जब तक Tsuneo उसके साथ है। जिस पर Tsuneo कहता है ऐसा क्यों? तो Josee Tsuneo का हाथ पकड़कर कहती है क्योंकि वो Tsuneo पे ट्रस्ट कर सकती है और वो Tsuneo पे डिपेंडेंट है। तभी सीन शिफ्ट होता है और दोनों घर जा रहे होते हैं। Josee Tsuneo को लाइब्रेरी में बच्चों को कहानी सुनाने वाली बात बताती है और कहती है कि वो नर्वस थी, इसलिए वो स्टोरी ठीक से नहीं सुना पाई, पर उसकी पेंटिंग्स बच्चों को काफी पसंद आई, जिसके बाद उसने और ज्यादा ड्रॉ करने का डिसाइड किया है। साथ ही Josee बताती है कि वो पेंटिंग को अपना प्रोफेशन बनाना चाहती है, वो Tsuneo की तरह ही अपने ड्रीम्स को पूरा करने की कोशिश करना चाहती है। जिस पर Tsuneo कहता है उसे भी उसकी ड्रॉइंग्स काफी पसंद है। Josee Tsuneo को बताती है कि वो अपने डैड के साथ स्प्रिंग्स में चेरी ब्लॉसम देखने आया करती थी, जिस पर Tsuneo कहता है वो नजारा काफी सुंदर होता होगा। तो इस पर Josee कहती है अगर Tsuneo भी वो देखना चाहता है तो वो अगले साल उसके साथ यहाँ आ सकता है। तो Tsuneo अपने मैक्सिको जाना कंफर्म होने वाली बात Josee को बताना चाहता था, पर फिलहाल वो कुछ नहीं कहता। तभी सीन शिफ्ट होता है और हमें पता चलता है कि Josee की ग्रैंडमा की हालत खराब होने के कारण उनकी अचानक डेथ हो गई है। अब Josee का इस दुनिया में और कोई नहीं है। ग्रैंडमा के जाने के बाद अब वो बेसहारा बिल्कुल अकेली हो गई है। और इसी के साथ हमारी पार्ट वन वाली वीडियो यहीं पे खत्म हो जाती है। दोस्तों मैं इसके पार्ट टू वाली वीडियो बहुत ही जल्द लेके आ जाऊंगा, जिसकी लिंक आते ही आपको पर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तब तक के लिए बेल आइकन को जरूर से ऑन कर देना, जिससे जैसे ही मैं पार्ट टू अपलोड करूंगा आपको आपके फोन में तुरंत नोटिफिकेशन आ जाएगी। तो पांच सौ रुपए के पांच वाउचर जीतने के लिए दो स्टेप्स हैं। स्टेप वन, डिस्क्रिप्शन के लिंक से CashKaro App डाउनलोड करो और अगर Playstore या App Store से कर रहे हो तो मेरा कोड A L twenty five use कर लेना। स्टेप टू, बस एक ट्रांजेक्शन करो, चाहे स्विगी से खाना ऑर्डर करो या Amazon से फोन, और हाँ ऑर्डर कैंसिल नहीं करना है। दोस्तों अभी तक की कहानी अच्छी लगी तो वीडियो पे लाइक और कमेंट करके जल्दी से शेयर करके इसे फैला दो, क्योंकि पार्ट टू आते ही आपकी आंखों में आंसू ला देगा। Question of the day, Josee और काना के फेवरेट ऑथर कौन थे? मिलते हैं पार्ट टू में। हर हर महादेव।